Hello students, a very warm welcome to Clear Vision classes CVC by KC. आज हम पढ़ने जा रहे हैं SAARC के बारे में, ठीक है, और जिसका फुल फॉर्म होता है आपका South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है, इसी के बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं। इसका पूरा डिटेल वर्जन आपको पता लग जाएगा आगे वीडियो में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। SAARC क्या है, देखिए सबसे पहले अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री में हम पाएंगे कि हिस्ट्री में सबसे पहले आता है कि ये एक्चुअल में स्टार्ट क्यों हुआ था, ठीक है। तो इसका मेन पर्पस था कि इकोनॉमिक और पॉलिटिकल दोनों तरह से ऑर्गेनाइज कर सकें हम जितने भी कंट्रीज में हैं उनका, और उनको उनको बढ़ावा दे सकें। किसमें, किस किस चीज़ों में, दो चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट है सबसे ज़्यादा, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल ORGANISATION, ठीक है। एक बेसिक सा आइडिया आपको पता होना चाहिए कि ये एक्चुअल में स्टार्ट हुआ था ताकि आर्थिक आर्थिक बढ़ोतरी, ठीक है, एक दूसरे की कर पाएँ, ठीक है। दूसरा है पॉलिटिकल ORGANISATION, यानी कि राजनीतिक तौर पर एक दूसरे का साथ दे पाएँ, ठीक है। बस इतना सा एक बेसिक याद रखना है, बाकी आपको वीडियो में और भी पता लगेगा कि एक्चुअल में ये क्यों स्टार्ट हुआ था, इसके पूरे ऑब्जेक्टिव्स हैं आगे, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें कि नंबर ऑफ कंट्रीज़ कितनी है, अभी रिसेंट की अगर आपसे कोई पूछता है कि कितनी कंट्रीज़ हैं, तो टोटल आपकी आठ कंट्रीज़ हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। ये जब कौन से ईयर में इस्टेब्लिश हुआ था, वो आपका ईयर है 1985, ठीक है। उस टाइम पर एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये थी कि उस टाइम पर आपकी आठ कंट्रीज़ नहीं थी, उस टाइम पर आपकी सिर्फ और सिर्फ सात कंट्रीज़ थी, ठीक है। कितनी कंट्रीज़ थी आपकी? सात कंट्रीज़, ठीक है। और वो सात कंट्रीज़ आपकी यहाँ पर हमने आपको मैप में पूरा दिखा रखा है, ठीक है। ये दिख रखा, देख रहे हो आप मैप यहाँ पे, ठीक है। इस पूरी इनमें आपका पूरा सात कंट्रीज़ हैं, वो एक इसमें से नहीं है, वो आपको गेस करनी है, ठीक है। आप गेस करिए और उसको अगर चाहें तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वैसे जो बच्चे थोड़ा बहुत भी जानते होंगे वो जानते होंगे कि वो कौन सी कंट्री है, उस कंट्री के साथ हमारा अच्छा रिलेशन है, ये बात याद रखिएगा। और हाँ ठीक है, आप उसको गेस कर सकते हैं, वो भी हमारी पड़ोसी देश ही है, ठीक है। चलिए अब वो फाउंडर कंट्रीज़ की हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं, वो कौन कौन सी हैं। जो फाउंडर कंट्रीज़ हैं वो आपकी हैं, सबसे पहले ये आपकी सारी की सारी फाउंडर कंट्रीज़ हैं, ठीक है। और वो कौन कौन सी हैं, देखिए सारी की सारी आपके बिल्कुल पास वाली मिलेंगी। सबसे पहले बांग्लादेश, ठीक है, फिर भूटान, ठीक, उसके बाद आप खुद इंडिया हो गए, ठीक है, उसके बाद फिर मालदीव्स, फिर नेपाल, उसके बाद Pakistan and last is Sri Lanka, ठीक है। तो ये सारी की सारी कंट्रीज़ आपकी फाउंडर कंट्रीज़ हैं। इसमें प्लस वन आपको याद रखिएगा, प्लस वन करना है, यानी कि एक कंट्री और ऐड करनी है जो कि आपकी अभी का SAARC मेंबर है, ठीक है, उसको पूरा करती है, उसके संगठन को पूरा करती है, ठीक है। तो I hope guess कर लिया होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये आपका पूरा मैप है, ठीक है। इस मैप के थ्रू आपको बिल्कुल अच्छे से समझ आ जाएगा कि SAARC एक्चुअल में इसका South Asian Association for Regional Cooperation जो नाम ही है वो क्यों दिया गया है ना, क्या रीज़न है। देखिए हमारा इंडिया जो है वो साउथ एशिया में पड़ता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। सबसे पहले अगर हमारा इंडिया साउथ एशिया में पड़ता है तो क्या उसके आसपास वाली कंट्रीज़ भी साउथ एशिया में पड़ती हैं? तो हाँ बिल्कुल, सारी की सारी कंट्रीज़ जितनी भी इसके आसपास हैं, ठीक है, यानी कि इसके जितने भी पड़ोसी देश हैं वो सारे साउथ एशिया में पड़ते हैं।
और एक चीज़ आपको याद रखनी है कि म्यांमार जो है आपका, ठीक है, हम यहाँ पे बात करते हैं, एक जो म्यांमार यहाँ पे पड़ता है, इस जगह पे पड़ता है, ठीक है, यहाँ पे एक और बार बता देती हूँ, ये वाला जो पॉइंट है आपका, यहाँ आपका म्यांमार पड़ता है, यहाँ पर ये वाला पॉइंट जो है वो नहीं आता, ठीक है, वो आपका SAARC में नहीं आता। ये कहाँ आएगा, ये आपकी एशियन कंट्रीज़ में आएगा, ठीक है, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़, याद रखिएगा, ये ईस्ट साइड पर जाता है और साउथ में है, तो ये चीज़ इसलिए इसको हम बोलते हैं साउथ ईस्ट में, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें सिर्फ और सिर्फ इतनी जगह की, यहाँ पे, यहाँ से लेके यहाँ तक की बात करें तो ये आपका पड़ता है साउथ एशियन कंट्रीज़ में, ठीक है, सिंपल से समझ आ गया होगा। अब हम बात करते हैं, अब मैप के थ्रू हम समझते हैं कौन कौन सी वो कंट्रीज़ हैं जो कि आपके साउथ एशिया में आती हैं। वो आपकी है सबसे पहले अफगानिस्तान, ठीक है। तो मुझे लगता है अब आपको आंसर पता लग गया होगा कि वो जो प्लस वन कंट्री थी वो कौन सी थी, वो थी आपकी अफगानिस्तान, ठीक है, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट कंट्री कौन सी है, चलिए हम क्या करेंगे, हमारा एक ट्रिक है यहाँ पर कि हम जाएंगे वेस्ट से ईस्ट की तरफ, ठीक, हम जाएंगे वेस्ट से ईस्ट की तरफ, जिसमें हम साउथ से होते हुए जाएंगे, ठीक है, ये याद रखिएगा, हम डायरेक्टली नहीं जाएंगे, ठीक है, यहाँ से डायरेक्टली नहीं जाएंगे, हम जाएंगे साउथ की तरफ पहले, उसके बाद ईस्ट की तरफ जाएंगे, ठीक है। तो west to south first and then south to south to east, okay. तो सबसे पहले हम इसका मतलब क्या समझ, मतलब क्या समझ रहे हो आप, ये है कि अफगानिस्तान पहले जाएंगे, फिर हम जाएंगे पाकिस्तान, पाकिस्तान से जाएंगे श्रीलंका की तरफ, ठीक है, फिर आ जाते हैं फिर मालदीव्स की तरफ, ठीक है, फिर उसके बाद हम आते हैं इंडिया में पहले तो, है ना, फिर इंडिया से जाएंगे हम नेपाल की तरफ, फिर भूटान की तरफ, और लास्ट में आते हैं हम बांग्लादेश की तरफ। तो ये जो कंट्रीज़ हैं टोटल आपका जो समझ आया आपको, ये सारी की सारी मिलकर बनाती है हमारी SAARC कंट्रीज़, ठीक है। कौन कौन सी हैं एक बार फिर से देख लेते हैं। अफगानिस्तान, ठीक है, कौन कौन सी हैं, अफगानिस्तान, ठीक, अफगानिस्तान तो आपकी नई नई अभी अभी ऐड हुई है, है ना, तो अफगानिस्तान के बारे में नहीं अभी देख रहे हैं, अभी हम देख रहे हैं स्टार्टिंग से पढ़ते हैं बांग्लादेश, फिर भूटान, ठीक, फिर इंडिया, उसके बाद मालदीव्स, ठीक, फिर नेपाल, उसके बाद पाकिस्तान, ठीक है, फिर श्रीलंका, फिर अफगानिस्तान, ठीक है, ये सारी की सारी कंट्रीज़ हैं आपकी। और अफगानिस्तान ऐड हुआ तो कब हुआ था, 2007 में, इतना और याद रखना है आपको, ठीक है, बस। चलिए अब हम इसका हेडक्वार्टर की बात कर लेते हैं। हेडक्वार्टर आपका बिल्कुल पास में ही है, जो कि उत्तर प्रदेश और बिहार के लोग हैं वो उनके बिल्कुल पड़ोस में पड़ता है ये, that is Kathmandu Nepal, ठीक, काठमांडू नेपाल में आपका जो इसका हेडक्वार्टर है वो आपको मिल जाएगा, ठीक है, काठमांडू नेपाल में मिल जाएगा। और एक बात याद रखिएगा, जितने भी एसोसिएशन बनते हैं उसमें कुछ ना कुछ साइन होता है, तभी वो एसोसिएशन एसोसिएशन कहलाता है या फिर कोई भी ग्रुप कहलाता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या हुआ था, यहाँ पर एक SAARC चार्टर जो है नाम का जो चीज़ है वो साइन हुआ था, जिसको 1985 में ही साइन किया था, और उसी के बाद ये जो स्टार्ट हुआ था पूरा आपका SAARC, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। अब हम इसके ऑब्जेक्टिव्स की बात कर लेते हैं। इसके ऑब्जेक्टिव्स में आपको याद रखना है कि मैंने आपको बताया सबसे पहले एक तो इकोनॉमिक बढ़ोतरी, ठीक है, इकोनॉमिक मतलब आर्थिक तौर से, ठीक है, आर्थिक तौर से सबसे पहले सबसे पहले आर्थिक तौर से, फिर सोशल प्रोग्रेस यानी कि सामाजिक तौर से भी, और कल्चरल मतलब होता है आपका सांस्कृतिक तौर से। इन सब तरह से हमको डेवलपमेंट करनी है, बस इसी के बारे में ही बात करता है, ठीक है। तो कुछ ऑब्जेक्टिव्स के बारे में आपको डिटेल में समझाती हूँ कौन कौन से हैं। सबसे पहला आपको ये बोलता है कि जो दक्षिण एशिया के लोग हैं उनका कल्याण करना है हमको और उनको बढ़ावा देना है, ठीक है। तो ये आपका पहला पॉइंट क्या कहता है आपको, पहला पॉइंट आपको ये कहता है कि जितने भी दक्षिण एशिया के लोग हैं उनका हमको उनके कल्याण पे कल्याण कल्याण जो है उसको बढ़ावा देना है और उनके जीवन के स्तर को सुधारना है, ठीक है। ये चीज़ सिंपल सी बता रखी है इसमें। सेकंड पॉइंट आपका ये कहता है कि जो क्षेत्र में आर्थिक विकास है, जितने भी क्षेत्र जो भी आ, मतलब saarc में क्षेत्र पड़ते हैं, ठीक है, जितने भी अलग अलग कंट्रीज़ के क्षेत्र पड़ते हैं उनमें जो आर्थिक विकास है यानी कि इकोनॉमिकल डेवलपमेंट है और सामाजिक प्रगति है और जितने भी सांस्कृतिक प्रगति है, यानी कि जो तीनों पॉइंट्स मैं आपको पहले ही समझाए थे, economic, cultural and social progress, ठीक है, उनमें उनके विकास में हमको तेज़ी लानी है, ठीक है, और सभी व्यक्ति जितने भी इसमें हैं उनको सम्मान से लाइफ जीने का एक हक देना है और उनकी पोटेंशियल जो है, उनकी जो स्ट्रेंथ है उसको रियलाइज़ कराते रहना है ताकि वो अच्छा कर सकें उसमें, ठीक है। ये इसमें पूरा पॉइंट में आपको दिया हुआ है इस वाले पॉइंट में, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। Next we have third point है, ये कहता है कि जो दक्षिण एशिया के देश हैं उनके बीच में सामूहिक आत्मनिर्भरता जो है, यानी कि उन पे जो सेल्फ रिलायंस है, कलेक्टिव सेल्फ रिलायंस है एक दूसरे पर, यानी कि एक दूसरे पर जो निर्भरता है, ठीक है, उसको भी बढ़ावा देना है और मजबूत करना है हमको हमको अपने रिश्ते जो हैं उनके साथ मजबूत करने हैं जितनी भी कंट्रीज इसमें आती हैं, ठीक है। फोर्थ पॉइंट हमसे ये कहता है कि जो आपसी विश्वास है एक दूसरे पर, ठीक है, उसमें कंट्रीब्यूट करना है, उसमें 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 साथ देना है, समझ एक दूसरे को समझना है, अंडरस्टैंड करना है और अप्रिशिएट भी करना है और एक दूसरे की प्रॉब्लम्स में एक दूसरे को आ, साथ भी दे सकते हैं, आपको साथ साथ भी देना है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, मतलब एसोसिएशन आप बना किस रहे हैं, कुछ पॉजिटिव ही निकालना चाहते हैं इसी वजह से, है ना, तो वही चीज़ें हैं इसमें, ठीक है। चलिए अब हम फिफ्थ पॉइंट की बात करते हैं। फिफ्थ पॉइंट क्या कहता है हमसे, फिफ्थ पॉइंट हमसे ये कहता है कि आर्थिक सामाजिक, ठीक है, उसमें सक्रिय सहयोग सहयोग करना है, ठीक है, और जितनी भी कह सकते हैं कोलैबोरेशंस हैं आपकी, ठीक है, उसमें सहायता करनी है और एक दूसरे को बढ़ावा देना है, ठीक है। कौन कौन सी एक्शन में हमने तीन पॉइंट आपको ये बेस मानना है, पिलर मानना है इन, इन तीन पॉइंट को, ठीक है। क्या है, cultural, technical and scientific fields, ठीक है, इनमें आपको एक दूसरे को बढ़ावा देना है, ठीक है। एक्चुअल में देखा जाए ये पॉजिटिव पॉइंट्स, जितने भी कंट्रीज़ के पॉजिटिव पॉइंट्स होते हैं, जितनी भी चीज़ें जो हमको आगे बढ़ाती हैं, बस उसी को और बढ़ाना है एक दूसरे के साथ से, बस इतना दिया हुआ है इसमें, ठीक है। सिक्स पॉइंट की अगर हम बात करें, strengthen cooperation with other developing countries, ठीक है, जितनी भी और अन्य विकासशील देश हैं उनके साथ भी हमें सहयोग को अपने मजबूत करना है, ठीक है, बस इसमें ये पॉइंट दिया हुआ है। सेवन्थ की बात करें, strengthen cooperation among themselves in international forums on matters of common interest. जो जितने भी कॉमन इंटरेस्ट हैं, ठीक है, जितने भी एक दूसरे के सेम अभिरुचि वाले जो सेक्शंस हैं, ठीक है, उन पर अंतर्राष्ट्रीय रूपों में भी आपस में सहयोग रखना है और उसको भी मजबूत करना है, यानी कि अंतर्राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय तौर पर भी हमको एक दूसरे को मजबूत करना है, ठीक है, और जो एक दूसरे के सेम मैटर्स हैं, ठीक है, उन पर उन पर भी काम करना है, वो भी साथ रहकर, ठीक है। लास्ट पॉइंट हमसे ये कहता है कि कॉपरेट करना है एक दूसरे को इंटरनेशनल एंड और and regional organisation with similar aims and purposes, ठीक है। तो लास्ट हमसे पॉइंट भी सेम यही कह रहा है कि जो समान उद्देश्य वाले अंतर्राष्ट्रीय और क्षेत्रीय संगठन हैं जितने भी, ठीक है, उनके साथ सहयोग करना है और उनके पर्पसेस पे भी मिलकर काम करना है। बस सिंपल सा इसमें SAARC में ये आपके आठ पॉइंट्स हैं जिनको जो इनके ऑब्जेक्टिव्स हैं। अगर ओवरऑल हम इसमें से एक पॉइंट निकालना चाहें कि क्या बोलना चाह रहा था ये, ये सिर्फ और सिर्फ ये बोलना चाह रहा था कि जितने भी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं किसी भी कंट्री के लिए, ठीक है, जहाँ जहाँ डेवलपमेंट ज़रूरी है वहाँ एक दूसरे का मिलकर ये साथ देंगे, ठीक है, ताकि एक दूसरे को बढ़ावा दे सकें, हम साथ मिलकर काम करेंगे। बस सिंपल सा ये कुछ इस तरह से इसमें एजेंडा है, ठीक है। चलिए अगर हम बात अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट हेड और लास्ट हेड की, ठीक है। फर्स्ट हेड आपके हैं अबुल एहसान, ठीक है, फर्स्ट हेड थे आपके अबुल एहसान, ये थे आपके, ठीक है, आप यहाँ पे फोटो देख रहे हैं इनकी। और ये आपको याद रखना है कि ये बांग्लादेश के रहने वाले थे, ठीक है, ये कहाँ के रहने वाले थे, ये बांग्लादेश के रहने वाले थे। अगर हम करंट हेड की बात करें जो अभी चल रहे हैं वो है आपके मिस्टर वीरा कून, ठीक है, इनका नाम क्या है, मिस्टर वीरा कून, ठीक है, मिस्टर वीरा कून इनका नाम है। और आपको एक चीज़ और याद रखनी है कि ये कहाँ के रहने वाले हैं, ये कंट्री अभी एक्चुअल में बहुत सारा कर्ज में डूब गई है, ठीक है। तो कौन सी वो कंट्री है, ठीक है, मुझे लगता है आपने गेस सही किया है, जो कि आपकी है श्रीलंका, ठीक है। कौन सी कंट्री है वो, श्रीलंका, ठीक, याद रखना ये चीज़। तो ये कंट्री जो है वो आपकी कर्ज में डूब चुकी है, तो इस इन्हीं के जो एक मेंबर हैं, इन्हीं के जो आ, मतलब कह सकते हैं इन्हीं के श्रीलंका के ही हमारे जो करंट हेड हैं अभी चल रहे हैं SAARC के, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो यहीं पर आपकी वीडियो होती है ख़त्म, एंड I hope आपको समझ आया होगा, ठीक है, कि SAARC क्या था क्या नहीं था। ये आपके सिलेबस में भी है, इसीलिए जितने भी इंटरनल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में आपके सिलेबस में पूछा गया है उन पे ज़्यादा एम्फेसिस दूँगी, दे रही हूँ, ठीक है, ताकि आपको आपका सिलेबस भी साथ साथ कंप्लीट हो जाए और बेसिक नॉलेज जो है वो भी आपकी क्लियर होती जाए। तो thank you so much for watching this video and I hope you like, share and subscribe this channel. Thank you so much.